आज का दिन खास है क्योंकि आज मैं आपको ग्रहों की बात बताऊंगी। साथ ही मैं मंगलवार होने की वजह से बजरंग बली की बात भी करने वाली हूँ। आज आपको वो तरीका, वो उपाय बताऊंगी जिससे नौ ग्रह आपका कल्याण करेंगे। हर ग्रह आपके हिसाब से चलेगा। आज आपको हनुमान जी के दिव्य रूप के दर्शन भी कराऊंगी। आपको बताऊंगी कि हनुमान जी की कौन सी फोटो घर में रखें और आज आपको मंगलवार के अचूक उपाय भी बताने वाली हूँ। आज मैं आपको इलायची के पांच महा उपाय बताने जा रही हूँ। आज का पहला महा उपाय क्या है जानिए। क्या सुंदर बीवी चाहते हैं? हर थर्सडे सुबह पांच इलायची पीले कपड़े के साथ किसी गरीब को दान करें। ये उपाय कम से कम फाइव थर्सडेज करें, इस उपाय से ज़रूर फायदा होगा। आज मैं आपसे आपके ग्रहों की बात करूंगी। आपके ग्रह आपकी ज़िंदगी पर कैसा असर डालते हैं और आपको अपने ग्रहों को ठीक कैसे रखना है ये आज जानेंगे। नौ ग्रह होते हैं तो आज नौ ग्रहों की बात होगी। और आज क्योंकि मंगलवार है इसीलिए सबसे पहले मंगल की बात भी करूंगी। देखिए, मंगल ग्रह की सबसे पहले बात करेंगे। इस ग्रह के अगर हम बात करें फेवरेबल या कमज़ोर होने पर इंसान को रोज़ाना नहाने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इस ग्रह की शांति के लिए व्यक्ति घर में लाल फूल का पौधा या पेड़ लगा सकता है। लाल फूल वाले पौधे या पेड़ की देखभाल करने से मंगल ग्रह शांत हो जाता है। बुध ग्रह के अगर अच्छा फेवरेबल है आपके लिए, फेवरेबल होने पर इंसान को अपने भाई बहनों का सम्मान करना चाहिए। अनाथ या गरीब विद्यार्थियों की सहायता करनी चाहिए। घर में तुलसी का पौधा लगाकर उसकी देखभाल करनी चाहिए। अगर बुध ग्रह अच्छा नहीं है तब आप ये काम कीजिएगा, अगर अच्छा है तो करने से और अच्छा हो जाएगा। इसके साथ साथ आप संडे के दिन छोड़कर रोज़ाना तुलसी के पौधे में जल चढ़ाया करें। आप वेंसडे के दिन तुलसी के पत्तों को अपने अंदर मतलब इनहेल करें, उसको खाएं, चाय में मिलाएं, जैसे मर्जी लीजिए। अब हम गुरु ग्रह की बात करेंगे। अगर गुरु ग्रह कमज़ोर है तो इंसान अपने माता पिता, अपने से बड़े टीचर्स, अपने गुरुओं की, संतों का आदर करे। इस ग्रह की शांति के लिए व्यक्ति को मंदिर या किसी धार्मिक कार्य में या स्थान पर बिना शुल्क के सेवा करनी चाहिए। इस ग्रह के कमज़ोर होने पर फीमेल या पुरुष को किसी और पुरुष या स्त्री के साथ रिलेशनशिप नहीं बनाने चाहिए। इस ग्रह की शांति के लिए इंसान को रोज़ाना गाय को रोटी, गुड़ या चने की दाल खिलानी चाहिए। शुक्र ग्रह, अगर किसी व्यक्ति का शुक्र ग्रह अशांत है तो उसे पत्नी के साथ मधुर संबंध बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। इस ग्रह के कमज़ोर होने पर व्यक्ति को काली चींटियों को चीनी खिलानी चाहिए। इस ग्रह के कमज़ोर होने पर व्यक्ति को जब भी कन्यादान करने का मौका मिले दान करना चाहिए। अभी आपको छह ग्रहों की जानकारी और देनी है। अभी तो शुरुआत ही की है, बहुत कुछ बाकी है, लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं।
आइए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या गरीबी दूर नहीं हो रही है? तो किसी गरीब, किसी ज़रूरतमंद को एक सिक्का दान करें, साथ ही उसे हरी इलायची खिलाइए। ऐसा जब भी मौका मिले करते रहें। अगर ये उपाय नहीं कर सकते तो अगर आप धनवान बनना चाहते हैं तो आप अपने पर्स में हमेशा पांच इलायची ज़रूर रखें। ग्रह आपकी ज़िंदगी पर गहरा असर डालते हैं। आप आज क्या हैं और कल क्या बनेंगे, ये ग्रहों की चाल पर निर्भर होता है। इसीलिए आपको अपने ग्रहों को ठीक करना है। चलिए आगे की ओर बात करते हैं और आपको तीन और ग्रहों की बात बताती हूँ। अब बात करेंगे सूर्य ग्रह। अगर किसी इंसान की कुंडली में सूर्य ग्रह कमज़ोर है तो इस ग्रह के कमज़ोर होने पर आपको इस प्रभाव से बचने के लिए अपने फादर का और अपने घर के बड़े का, हेड ऑफ द फैमिली का सम्मान करना चाहिए। सुबह जल्दी उठकर सूर्य नमस्कार करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप किसी महत्वपूर्ण कार्य को करने जा रहे हैं तो जाते समय घर से कुछ मीठा खा कर निकलें। इन उपायों को करने से सूर्य ग्रह शांत होकर आपके अनुकूल हो जाता है। चंद्र ग्रह के कमज़ोर होने पर इंसान जो है अपने घर की फीमेल्स का सम्मान करे, खासतौर पे माँ, मौसी, मदर इन लॉ। रात को देर तक नहीं जागना चाहिए और इस ग्रह को अपने फेवर में करने के लिए इंसान को अपने घर में सफ़ेद सुगंधित फूलों के पौधे लगाने चाहिए। इसमें रोज़ाना पानी डालना चाहिए और इनकी देखभाल करनी चाहिए। अभी तीन और ग्रह बाकी हैं। अभी तो शनि भी बाकी है, लेकिन पहले कुछ और बात। अब हम बात करेंगे आज के तीसरे महा उपाय की। क्या पढ़ाई में कमज़ोर हैं? तो शुक्ल पक्ष के पहले थर्सडे को सनसेट से ठीक आधा घंटा पहले बड़ के पत्ते पर पांच अलग-अलग तरीके की मिठाइयाँ और दो छोटी इलायची पीपल के नीचे श्रद्धा भाव से रखें और अपनी पढ़ाई के लिए कामना करें। घर आते समय पीछे मुड़ के नहीं देखें। इस तरह कम से कम तीन थर्सडे तक करें। अब आपको बचे हुए तीन ग्रहों की जानकारी दे देती हूँ। इसके बाद आपकी जिंदगी की ज़्यादातर टेंशन अपने आप दूर हो जाएंगी। अब बात करेंगे शनि ग्रह की। शनि को अपने फेवर में करने के लिए आपको रोज़ हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इस ग्रह के कमज़ोर होने पर इंसान को शनिवार के दिन लोहे से बनी, लेदर से बनी या लकड़ी से बनी चीज़ों को खरीदने से बचना चाहिए। इस ग्रह के बुरे प्रभाव से बचने के लिए सैटरडे के दिन किसी भी तरह के तेल को नहीं खरीदना चाहिए। शनि ग्रह की खराब दशा होने पर शनिवार के दिन बाल नहीं कटवाने चाहिए और दाढ़ी भी नहीं बनवानी चाहिए। इस ग्रह की शांति के लिए इंसान को शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए।
राहु ग्रह, अगर राहु ग्रह आपकी कुंडली में खराब रिजल्ट दे रहा है या कमज़ोर है, उसको बेटर रिजल्ट देने के लिए, अच्छे से फेवर में लेने के लिए आपको बीमार लोगों की या गरीब लोगों की सेवा करनी चाहिए। इस ग्रह की शांति के लिए व्यक्ति किसी निर्धन व्यक्ति की लड़की की शादी भी करवा सकता है। इस ग्रह को अच्छे होने पर इंसान को तंबाकू और शराब जैसे नशीले पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। केतु ग्रह, अगर किसी व्यक्ति पर केतु खराब है तो उसे जितना हो सके दान करना चाहिए। केतु के बुरे प्रभाव से बचने के लिए इंसान को सैटरडे और मंगलवार के दिन व्रत रखना चाहिए। केतु को अपने फेवर में करने के लिए खाना खाने के बाद डॉग को रोटी खिलानी चाहिए। इस ग्रह को फेवरेबल करने के लिए रोज़ाना सुबह अपनी माँ के पैरों को छूना चाहिए। इन उपायों को करने से व्यक्ति के ग्रह बेटर हो जाते हैं और अच्छे रिजल्ट देते हैं। अभी आपके फायदे की और भी बात करनी है, पहले आपको कुछ खास सिखाते हैं।
समर सीज़न आ गया है और ऐसे में आप अगर थोड़ा सा ट्रेंडी होना चाहते हैं और साथ ही चाहते हैं कि कुछ ऐसा पहने जो कंफर्टेबल भी हो, डिज़ाइनर भी हो, तो हम आपको दिखाने जा रहे हैं इस वक्त very famous fashion designer Rohit Bal के कुछ कलेक्शंस। और यहाँ आप देखेंगे कि आ, कई सारे जो यहाँ पर इंडियन लुक क्रिएट किए गए हैं, ये वो अटायर्स हैं जो आप यूजुअली किसी अभी लाइट पार्टी में या फिर आप दिन में इनको कैरी कर सकते हैं। आप देखेंगे कि समर्स के हिसाब से यहाँ पे जो कलर्स रखे गए हैं वो लाइट रखे गए हैं। ऊपर का जो पूरा ये अगर आप पोर्शन देखेंगे तो ये एम्ब्रॉयडरी पोर्शन रखा गया है और नीचे प्लेन वाइट पोर्शन रखा गया है। अलोंग जो आप इसकी बाउंड्री देखेंगे वो वही मैचिंग करती हुई रेड के साथ मर्ज की गई है। इसके अलावा आप कुछ और ऑप्शंस पे भी जाएं तो अगेन जो ऊपर का एम्ब्रॉयडरी है वो ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और जो नीचे का पोर्शन देखेंगे आप वो सिंपल रखा गया है। थोड़ा सा अगर आप पार्टी लुक में चाहते हैं तो ये देखिए इस तरह से जैकेट स्टाइल भी बहुत पसंद किया जा रहा है इन दिनों। बहुत ज़्यादा एम्ब्रॉयडर्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा ये आ, आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा इसमें आपको ज़रूरत नहीं है ओवरडू लुक की। एक आप बहुत एलिगेंट सा एक पीस से आप कैरी करके खूबसूरत लग सकते हैं। ये देखिए ये पीस सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, हॉट सेलिंग पीस जिसे कहते हैं, जिसकी यूएसपी देखते ही बनती है। आप देख सकते हैं कि पिंक मजेंटा कलर में आप देखेंगे और अगेन जो ट्रेंड है उसमें ऊपर के पोर्शन एम्ब्रॉयडेड है और बाकी का जो पोर्शन है वो यहाँ पर प्लेन रखा गया है। अगर बात करें कुछ नेट स्टाइल का तो आप देखेंगे कि ये देखिए नेट स्टाइल का ये लुक है और जो इसमें स्लीव्स रखी गई हैं वो नेट की हैं और वो भी डबल लेयर्ड स्लीव्स आपको देखेंगी। आ, वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे तो ये पूरा जो है वो एक लाइट येलो कलर में एक पूरा आ, जो अनारकली है वो यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। अगेन ये देखिए इस तरह की भी आप कुछ पीस चूज़ कर सकते हैं। पिंक और येलो के साथ इसको कॉम्बिनेशन दिया गया है और अगेन जो कलेक्शन है वो इस बात को ध्यान में रखते हुए गया है कि समर सीज़न है, ऐसे में बहुत ज़्यादा डा-, डार्क कलर्स नहीं रखे गए हैं, पेस्टल कलर्स, अ, रखे गए हैं और साथ ही साथ ऐसे कलर्स हैं जो आप किसी भी लाइट पार्टी में या फिर दिन में आप आसानी से कैरी कर सकते हैं और ख़ुद को एक ट्रेंडी येट कंफर्टेबल लुक दे सकते हैं।
आज मंगलवार भी है, इसीलिए आपको बजरंग बली की जानकारी भी दूंगी। आपको हनुमान जी की किस मूर्ति की पूजा करनी चाहिए, आइए ये जानते हैं। वीर हनुमान की प्रतिमा की पूजा अगर आप करते हैं तो इससे आपको ताकत, हिम्मत, जीतने की ताकत, अपना कॉन्फिडेंस, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। इनकी चार भुजाएं होती हैं जो आपकी हर प्रॉब्लम को सॉल्व करती हैं। अगर आप भक्त हनुमान रखते हैं, इनकी उपासना करने से लाइफ का लक्ष्य पाने के लिए जो अड़चनें आ रही होती हैं वो दूर हो जाती हैं। साथ ही भक्ति की तरह मकसद पाने के लिए ज़रूरी लगन देने वाली ये मूर्ति है। दास हनुमान, इनकी उपासना सेवा करने से समर्पण के भाव आपके अंदर आते हैं। धर्म, काम और रिश्तों के लिए समर्पण और सेवा कामना से आपकी जिंदगी भर जाती है। सूर्यमुखी हनुमान, जी हाँ, सूर्यदेव श्री हनुमान के गुरु हैं। सूर्य पूर्व दिशा से उदय होकर रोशनी फैलाते हैं। सूर्य और रोशनी गति और ज्ञान का प्रतीक है। इस तरह सूर्यमुखी हनुमान की उपासना ज्ञान, विद्या, सेल्फ रिस्पेक्ट, उन्नति, सम्मान की कामना पूरी करती है। इन्हें ईस्ट में रख सकते हैं। दक्षिणामुखी हनुमान, दक्षिण दिशा काल की दिशा मानी गई है। वही श्री हनुमान रुद्र अवतार माने गए हैं जो काल को अपने कंट्रोल में रखते हैं। इसीलिए दक्षिणामुखी हनुमान की साधना काल, डर, संकट, चिंता का नाश करने वाली होती है। उत्तरामुखी हनुमान, उत्तर दिशा देवताओं की मानी जाती है। यही कारण है कि शुभ और मंगल की कामना करना उत्तरामुखी हनुमान की उपासना से पूरी होती है। अब मंगलवार के पावन दिन आपको बजरंग बली के उपाय भी बता देते हैं। इनको कीजिए और हनुमान जी को प्रसन्न कीजिए। हनुमान जी अखंड ब्रह्मचारी और महायोगी हैं, इसीलिए सबसे ज़रूरी है कि इनकी किसी भी तरह की उपासना में वस्त्र से लेकर विचारों को पवित्र रखें, ब्रह्मचर्य और इंद्रियों का संयम बनाए रखें। देखिए, हनुमान जी की उपासना आप पूर्णिमा पे कर सकते हैं, मंगलवार को कर सकते हैं, शनिवार को कर सकते हैं। उनकी उपासना के लिए आपको सुबह सुबह उठकर तीर्थ जल यानी कि पवित्र नदी का जल या जैसे गंगा जल स्नान कर कर साफ कपड़े पहन ले, लाल कपड़े पहनने हैं। पूजा के लिए लाल आसन पर नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ मुंह करके बैठें। वहीं हनुमान जी की मूर्ति या फिर तस्वीर सामने रखें या उनका मुख दक्षिण दिशा की तरफ रखें। भक्त जो भी तरीके से हनुमान जी को प्रसन्न करें, लेकिन एक बात का ध्यान जरूर रखें, मंत्र जाप के दौरान उनकी आंखें हनुमान जी की आंखों पर टिकी रहें। यही नहीं, मंत्र जाप के बाद रुद्राक्ष माला या मूंगे की माला से मंत्र का जाप बहुत ही ज़्यादा असरदार होते हैं।
पूर्णिमा तिथि या शनिवार को हनुमान जी को तिल का तेल मिले सिंदूर से चोला चढ़ाने से सारा डर, बाधा और मुसीबतों का अंत हो जाता है। मंगलवार को हनुमान जी को लाल या पीले फूल जैसे कमल, गुलाब, गेंदा या सूर्यमुखी चढ़ाने से सारे वैभव और सुख प्राप्त होते हैं। नारियल पर मौली या कलावा लपेटकर चरणों में अर्पित करें। मनचाही मुराद पूरी करने के लिए सिंदूर लगे एक नारियल पर मौली या कलेवा लपेटकर हनुमान जी के चरणों में अर्पित करें। नारियल को चढ़ाते समय श्री हनुमान चालीसा की इस चौपाई का पाठ मन ही मन करें। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई। सवेरे हनुमान जी को नारियल का गोला या गुड़ या गुड़ से बने लड्डू का भोग लगाना चाहिए। इसी तरह दोपहर में हनुमान जी की पूजा में घी और गुड़ या फिर गुड़ की मोटी रोटी बनाकर उसमें ये दोनों चीज़ें मिलाकर बनाया गया चूरमा अर्पित करना चाहिए। वहीं शाम या रात के वक्त हनुमान जी को विशेष तौर पर फल का भोग लगाना चाहिए। हनुमान जी को जामफल, केले और अनार या आम के फल बहुत प्रिय बताए गए हैं। इस तरह हनुमान जी को मीठे फल अर्पित करने वाले के दुख और असफलताओं की कड़वाहट दूर होती है और वो सुख और सफलता का स्वाद चखता है। बात करेंगे आज के चौथे महा उपाय की। क्या हस्बैंड वाइफ में प्यार कम हो रहा है? श्री कृष्ण को याद करें। फ्राइडे के दिन तीन इलायची अपने बॉडी से टच कर कर या पल्लू या रुमाल में बांध कर आप अपने पास ही रखें। सैटरडे की सुबह इलायची पीस कर किसी भी डिश में मिलाकर पति को खिलाएं और पति पत्नी को भी खिला सकते हैं। ऐसा तीन फ्राइडेज को करना है, आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा ये उपाय संडे को भी कर सकते हैं। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, अगर आपके घर की साउथ एंट्रेंस है तो बहुत ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। जिन लोगों की कुंडली में मंगल स्ट्रांग होता है उन्हें साउथ एंट्रेंस फल देती है, अच्छे रिजल्ट देती है। आपको करना यह है कि साउथ डायरेक्शन में हनुमान जी के पंचमुखी अवतार की छोटी सी फोटो या मूर्ति को गेट के ऊपर लगा दें ताकि वो साउथ की तरफ देखते रहें। अगर आपके अनवांटेड खर्चे हैं तो इससे खत्म हो जाएंगे। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करना है कल आपको अपनी राशि के हिसाब से मुझसे आज जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग गरीबों को सरसों के तेल का दान करें। लक साथ दे रहा है आपका सेवेंटी परसेंट। वृषभ राशि के लोग चिड़ियों को बाजरा खिलाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका सिक्सटी सेवन परसेंट। मिथुन राशि के लोग गलत काम करने से बचें। लक साथ दे रहा है आपका फिफ्टी एट परसेंट। कर्क राशि के लोग सूर्य को मिश्री वाला जल चढ़ाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका सिक्सटी नाइन परसेंट। सिंह राशि के लोग मंदिरों के दान पात्र में पैसे दान करें। लक साथ दे रहा है आपका सिक्सटी फाइव परसेंट। कन्या राशि के लोग जरूरतमंदों को खाना खिलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका सेवेंटी परसेंट।
तुला राशि के लोग लक्ष्मी जी की पूजा करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 75 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग हनुमान चालीसा का पाठ करें। लक साथ दे रहा है आपका 77 परसेंट। धनु राशि के लोग कान के पीछे काला टीका लगाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 68 परसेंट। मकर राशि के लोग शिवजी की उपासना करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 80 परसेंट। कुंभ राशि के लोग अपनी माँ से या किसी बड़ी उम्र की फीमेल से आशीर्वाद लें। किस्मत साथ दे रही है आपका 71 परसेंट। और मीन राशि के लोग, आप लोग तांबे और गेहूं का दान करें कल। लक साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। फेसबुक पर गौरव राघव ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। वो बहुत समय से गवर्नमेंट जॉब पाना चाह रहे हैं लेकिन सफल नहीं हो पा रहे हैं। उपाय जानना चाहते हैं। गवर्नमेंट जॉब के लिए सूर्य का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। जिस कमरे में पढ़ते हैं ज़मीन से सात फीट ऊपर कॉपर का एक सन लगाएं और ईस्ट की तरफ मुंह करके बैठें। हो सके तो 15 मिनट सूरज उगने के टाइम पर उठें और अग्निहोत्र की प्रक्रिया को शुरू करें। आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। शो के अंत में आपको बताते हैं आज का पांचवा महा उपाय। जल्दी शादी करना चाहते हैं, ये उपाय शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार को किया जा सकता है। इस उपाय में मंदिर में गुरुवार की शाम को दो हरी इलायची के साथ पांच तरह की मिठाई और शुद्ध घी के दीपक के साथ जल अर्पित करना चाहिए। अगर फीमेल हैं तो थर्सडे को करें और पुरुष हैं तो शुक्रवार को करें। आपका मोबाइल सिर्फ फ़ोन करने की नहीं, आपकी किस्मत बदलने के भी काम आ सकता है। कैसे, ये कल बताऊंगी। अभी मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए और हाँ, कल शो अपने मोबाइल के साथ देखिएगा। फिर कल मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.